तो गाइज आप सभी को पता होगा ओला ने जो कुछ दिन पेले ओला S1 येर के बाद जो ओला S1 का 2 kWh हरवाला मॉडल लॉंच किया था जो की सेम एज इट S1 जैसा ही रहेगा बस इसमें 90 km की रेंज बताई थी बट गाइज अभी जो है ओला की तरब से इनकी ओफिचल वेब पर रिफरंड भी दिखा रहा है तो यार देखो यार सबसे पेले तो ओला जो बहुत ही बड़ा ब्रैंड है नंबर वन पर जोए और पर इनका जोए 700 से 800 इलेक्रिक स्कूटर जो है सेल होते हैं लेकिन इन्होंने भी जो है सबी जैसा काम करना स्टार्ट कर दिया है अगर आइज ओला इस वन जो है कम रेंज वाली कस्टमर को सेम फीचेस के साथ सिर्फ उसे प्रेंज कम मिलेगी जिनको भी जो को रनिंग बहुत ही कम थी बजट थोड़ा सा कम ता 10-15,000 रुपए आपको जो थोड़े से कम देने पड़ते थे उनके लिए अच्छी थी बट ओला ने यह डिसकांटिन्यू कर दिया है तो आप यह आपको ओला इस वन जो है टू किलो वाला मॉडल देखने को नहीं मिलेगा मतलब आने से पहले इन्होंने बंद कर दिया है इसके पीछे रिजन है क्या इसकी ओला इस वन येर जो है वो इंडियन मार्केट में नेक्स महिने में आने वाली है, अगर OLA S1 Year में जो है, फीचरस वगेरा थोड़े से कम मिले, और बीलडी सी आपको OLA S1 Year में मिल जाती है, और बी कई सारे पॉइंट है, जिसके मोटर के पावर भूती कम है, तो कस्टमर जो है OLA S1 की तरप ना जाकर S1 2 किलोएट हर वाले model की तरफ जा सकती थी इसलिए भाविश अगरवाल ने इनका दिमाग चला दिया है कि हम जो है S1 का 2kWh वाला model निकालेंगे ही नहीं S1 year की sale कम हो सकती है तो गाईज देखो यार ये सभी brand को करना पड़ता है अपने sales के हिसाब से तो जिनको भी गाईज Ola S1 कम range वाली लेनी थी तो उनके लिए आप जो एक bad news है आप जो है Ola S1 year की तरफ जा सकते हो उसकी price अभी तक announcement नहीं हुई है कि नई price कितनी देखने को मिल सकती है Ola S1 2kWh वाला छोड़ो और Ola S1 year ले लो तो दोस्तो यह है फाइनली Ola का reason की यार इसके पीछे मतलब यह जो है पूरा दिमाग लगा रहे है कि Ola S1 year की sale बढ़नी चाहिए future में जो है यह जो है successful होना चाहिए तो यह थी कुछ आज की Ola S1 2kWh वाले model की update जो आपको नहीं देखने को मिलने वाला वीडियो चला तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और यह से वीडियो देली देखने के लिए चानल को सब्सक्राब करना भी ना भूली